नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज के इस वीडियो रिपोर्ट में। मैं हूं प्रशांत और आप सभी देख रहे हैं ClickToday यूट्यूब चैनल। और आज है दो नवंबर। दो नवंबर की रिपोर्ट में जो है ऑन स्पॉट एडमिशन को लेकर के हम बात करने वाले हैं दो हज़ार बाईस से पच्चीस सेशन में और पीजी दो हज़ार इक्कीस से तेईस सेशन में। जैसा कि हम आप सभी को बता दें कि तीन मेरिट लिस्ट जारी की जा चुकी है यूजी व पीजी की, और तीनों मेरिट लिस्ट के ऊपर जो दाखिला है उसका समय जो है समाप्त हो चुका है। और अभी तक के जो है यूजी में एक लाख छात्रों ने जो है अपना एडमिशन करा लिया है। और बाईस से पच्चीस सेशन की जो कक्षाएं आज से शुरू होने वाली थी, लेकिन आज कॉलेज व यूनिवर्सिटी बंद होने के कारण जो है कक्षाएं आज से शुरू नहीं होंगी, लेकिन वो कब से शुरू होंगी इसको लेकर के भी कुछ रिपोर्ट जो है छपी है। सबसे पहले देखेंगे Bihar BB on spot admission होगा या नहीं, इस पर जो है दो दिनों में हो सकता है फैसला। तीसरे लिस्ट के बाद भी जो है स्नातक में साठ हज़ार, पीजी में सोलह सौ सीटें जो है खाली बची हुई हैं। सीटें जो है अंत में बढ़ी भी थी। जैसा कि आप सभी को पता है यूजी में भी कुछ कॉलेजेस को जो अप्रूवल मिल गया था, एफिलिएशन मिल गया था, उसके बाद जो है उनकी सीटें जो है ऐड कर दी गई थी और यूनिवर्सिटी के पोर्टल पे, यूएमआईएस पोर्टल पे इन सभी कॉलेजेस का जो है नाम ऐड कर दिया गया था। तो रिपोर्ट्स के अनुसार अगर हम देखें तो स्नातक में अब तक के जो है एक लाख छात्रों का जो है नामांकन हो चुका है। कल से जो है नए सेशन की पढ़ाई भी जो है शुरू होगी। जो रिपोर्ट थे पहले कि दो नवंबर से, तो दो नवंबर को यूनिवर्सिटी व कॉलेजेस बंद, यानी कि ऑफिसेज के जितने भी कार्य वो बंद हो रखे हैं और आज भी परीक्षाएं जो है चल रही हैं। तो कल से यूनिवर्सिटी व कॉलेज पूर्ण रूप से जो है खुल जाएगी। तो जैसा बताया जा रहा है कि नए जो सत्र है बाईस से पच्चीस वाला, उसमें जो है कक्षाएँ शुरू होने वाली। स्नातक में जो विश्वविद्यालय के अंतर्गत एक सौ दस कॉलेज है और इसमें जो है डेढ़ लाख छात्रों का जो है अधिकतम जो सीट है और इनमें जो है एक लाख छात्र छात्राओं का जो है नामांकन हो चुका है। बची हुई सीट पर जो है नामांकन जारी रहेगी, यानी जो खाली सीटें अभी बची है उस पर नामांकन अभी चलती रहेगी। लेकिन इस बीच जो है विश्वविद्यालय खुलने के बाद जो है नामांकित छात्र छात्राओं की जो है क्लास शुरू हो जाएगी और इस संदर्भ में जो है सभी तैयारियां जो है पूरी कर ली गई है, ऐसा बताया गया है। लेकिन इसके बाद भी एक रिपोर्ट है जो कि हम आपको बताएंगे। तो जो भी दो हज़ार बाईस से पच्चीस सेशन के छात्र एवं छात्राएं हैं वो सभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए, क्योंकि आपके आने वाले जितने भी एग्जामिनेशन के अपडेट्स हैं या जितने भी आगे अपडेट्स आप लोगों को मिलेंगे वो हमारे चैनल पे देखने को मिलते रहेंगे। इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। अपडेट जो है आनी शुरू हो चुकी है और जिनका भी अभी तक के नामांकन दर्ज नहीं हो पाया किसी भी कॉलेज में, वो लोग का क्या होगा, अगर आपने यू एम आई एस पोर्टल पर अप्लाई किया है तो क्या होने वाला है, इसके ऊपर भी हम चर्चाएं करेंगे। यहाँ पे देखेंगे जैसे कि नीचे में लिखा, दाखिले के बाद भी जो है बी आर ए विश्वविद्यालय के कॉलेज में जो है साठ हज़ार सीट खाली है। इसी तरह जो है पीजी में जो है सोलह सौ सीट जो है अभी तक के जो है खाली हो रखी है। अहम बात यह है कि इनमें जो है सीट खाली होने के बाद भी जो है हज़ारों छात्र छात्राओं का जो नामांकन नहीं हो सका है। चिंत-, चिंता का जो है ये बात है। अब तक के जो है जितने भी सीट्स थे उस पर तो नामांकन करा लिया गया क्योंकि तीन मेरिट लिस्ट जारी किया गया है। अब आगे इन छात्र छात्राओं का क्या होगा, इस पर जो है दो दिनों में जो बीबी खुलने के बाद जो है फैसला किया जाएगा। दिवाली व छठ पर्व की जो है छुट्टी के बाद बीबी तीन नवंबर से जो है खुल रहा है। इस पर जो है कुलपति के निर्णय के बाद ही जो है मुहर लगेगा। पदाधिकारियों की माने तो बीबी की जो है रिक्त सीट पर जो है नामांकन के लिए जो है ऑन स्पॉट नामांकन योजना है, तो इसके ऊपर एडमिशन ज़रूर से ज़रूर ली जाएगी। तीन मेरिट लिस्ट के बाद जो है जिन छात्र छात्राओं का नामांकन नहीं हो सका है उन्हें जो है दस कॉलेज का जो ऑप्शन दिया जा सक आ, सकता है, मतलब दस कॉलेज का ऑप्शन आपको दिया जाएगा। इनमें से किसी कॉलेज में भी जो स्टूडेंट जा कर के स्नातक में अपना एडमिशन ले सकते हैं। वहीं अगर पीजी की बात करें, इधर इधर जो आप देख रहे हैं पीजी में जो है विषय बदलने का जो है आ, मौका मिलेगा और विषय किन में किन में बदलने का मौका मिलेगा तो ये आपको हम रिपोर्ट में बताते हैं। पीजी में भी जो विभिन्न विषय में जो है सोलह सौ सीट से अधिक जो है अभी रिक्त रह गई हैं, खाली बची हुई हैं। तीन लिस्ट के आधार पर जो अब तक के तीन हज़ार पाँच सौ नामांकन हुए हैं। यूएमआईएस के, के कोऑर्डिनेटर जो है डॉक्टर टी के डी ने जो है कहा है कि यहाँ पे ऑनर्स के विषय को चेंज करने की भी जो छूट मिलेगी और यहाँ पे किसमें किसमें मिलेगा, दर्शन शास्त्र, उर्दू, संस्कृत सहित कई अन्य विषय जिसमें जो है प्रैक्टिकल नहीं है, ठीक है, नॉन प्रैक्टिकल जो सब्जेक्ट्स हैं उनमें जो है सीटें खाली हैं। छात्र छात्राएं इन इस विषय को जो है बदलते हुए जो अपना इसमें नामांकन जो है करा सकते हैं। उन्होंने बताया कि इससे जो छात्र छात्राओं को राहत मिलेगी, वही जिन विषय में जो सीट खाली है उनमें आसानी से जो है नामांकन हो सकेगा। तो ये चीज़ें जो है बता दी गई है। हालांकि अगर कोई एमकॉम के लिए सोच रहे होंगे, बीएससी के लिए सोच रहे होंगे तो उसमें सीटें खाली नहीं है, सीटें भर चुकी हैं। तो बस आपको जो है एमए में सीटें कुछ संकाय में जो खाली बची हुई हैं तो उसमें आप जो है अपना सब्जेक्ट चेंज करके डाल सकते हैं। उसमें भी ऑप्शन अगर आपको मिलेगा U M I S portal पे तभी आप चेंज कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप चेंज नहीं कर सकते हैं, आपको एडमिशन नहीं मिल पाएगा। हालांकि आखिर में भी कई छात्रों ने अप्लाई किया था पीजी के लिए, तो मैंने पहले ही बोला था कि अप्लाई अगर आप करते भी हैं तो आपको सीट मिलने वाला नहीं है क्योंकि सीट खाली ही नहीं है। और अभी जैसा कि बताया गया कि अभी भी सोलह सौ सीट जो है खाली है, उसमें भी सोलह सौ से ज़्यादा कुछ बताया जा रहा है क्योंकि कई छात्रों ने एडमिशन लास्ट लास्ट टाइम तक नहीं लिया है। तो अब आगे देखते हैं क्या रिपोर्ट्स आती हैं। वहीं पे यहाँ पे देखिएगा पार्ट वन दो हज़ार इक्कीस की चल रही है परीक्षाएं और पंद्रह तक होगी एग्ज़ाम। परीक्षा के बीच जो है कक्षा चलाने का जो है दबाव, कॉलेज ने खड़े किए हाथ। तो ये जो है दो हज़ार बाईस से पच्चीस सेशन वालों के लिए है। कक्षाएं उनकी जो है कल से शुरू होने वाली, ऐसा जो है आदेश जो है जारी किया गया विश्वविद्यालय की तरफ से। लेकिन कॉलेज के जितने भी शिक्षक हैं और उन्होंने हाथ खड़े कर लिए, कहे कि अभी दो हज़ार इक्कीस से चौबीस सेशन का पार्ट वन का परीक्षा चल रहा है, इस बीच जो है हम कक्षाएं नहीं संचालित कर सकते। अगर कक्षाएं संचालित होगी तो आप हमारा एग्जामिनेशन ड्यूटी नहीं लगाएं, तभी जाकर के कहीं कक्षाएं जो है संचालित हो भी पाएंगी। खैर आज तक ऐसा हुआ नहीं है। तो बहुत सारे ऐसे कॉलेज हैं जिसमें कि क्लासेस चलती हैं, लेकिन बहुत सारे कॉलेज ऐसे भी हैं जहाँ पे क्लासेस कभी नहीं चली है आज तक।
लेकिन 2022 से 25 सेशन में जो है सी बी एस एक सिस्टम जो है लागू होने वाला है, जिसमें कि हर छः महीने के बाद जो है आपका एक परीक्षा लिया जाएगा, उसके बेसिस पे जो आपका result तैयार किया जाएगा। मतलब सेमेस्टर वाइज आपका जो है एग्जामिनेशन कराने का जो है प्लान कर रही है, क्योंकि अभी यूजीसी की तरफ से ये जो आदेश जारी किया गया था जिसमें कि बताया गया था कि सी बी सी एस एक सिस्टम है जिसको लेकर के आइए आप और अपने अपने कॉलेज और यूनिवर्सिटी में इम्प्लीमेंट करिए, जिससे कि छात्रों का जो है मूल्यांकन किया जा सके कि उनका अभी नॉलेज कहाँ तक के है, उनको सिलेबस का नॉलेज कितना है अपना, इसके बेसिस पे उनका हर छः महीने के बाद एक एग्जामिनेशन लिया जाएगा। तो इसके ऊपर भी एक पूरा जो है हम अपडेट आपको देंगे, एक वीडियो बना करके बताएंगे। तो आप हमारे साथ जुड़े रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकन को ऑन करके रखिए। जो भी अपडेट्स आएगी आपको हमारे चैनल पे ज़रूर से ज़रूर आने वाले टाइम में मिलती रहेगी, इसीलिए चैनल सब्सक्राइब, बेल आइकन को ऑन करके रखिए। आज की रिपोर्ट में बस यही था, तब तक के लिए हम चलते हैं, धन्यवाद। आपका कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में।